नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल Grahaniamazingkitchen में। आज की हमारी रेसिपी है banana cake. तो इस वीडियो को ज़रूर से पूरा देखिए और मेरे चैनल को ज़रूर से subscribe करिए। तो banana cake बनाने के लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं दो banana. यहाँ पे देखिए मैंने दो केले ले लिए हैं। हम इस banana को अच्छे से मैश कर लेंगे। देखिए हमारा banana जो है वो यहाँ पे बिल्कुल अच्छे से मैश हो गया है। तो अब इस मैश banana को हम एक दूसरे बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा कप शुगर। ये जो कप है वो आधे कप के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग है। और साथ ही में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Melted butter, पिघला हुआ बटर। ये जो कप है वो आधा कप के मेजरमेंट के अकॉर्डिंग है। अगर आपको बटर नहीं ऐड करना है तो आप इसमें जो है वो oil भी ऐड कर सकते हैं। अब हमें इस मिक्सचर को बहुत अच्छे से मिक्स करना है, बिल्कुल भी इसमें लम्स नहीं होने चाहिए। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है। आप देखिए बिल्कुल लम्स नज़र नहीं आएंगे। तो अब हम इसमें Maida ऐड करेंगे। यहाँ पे हम इसमें 1 कप Maida ऐड कर रहे हैं। Maida को यहाँ पर थोड़ा सा मैंने छान लिया है। Maida छानना थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो Maida ऐड करने के बाद फिर हम इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच Baking Soda एंड आधा चम्मच Baking Powder. और साथ ही हमें हम इसमें ऐड करेंगे 5 टू 6 drops Vanilla Essence की। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमारा बैटर जो है cake का वो अच्छे से मिक्स होना चाहिए। अब यहाँ पे हमारा बैटर आप देख सकते हो गाढ़ा हो गया है। तो हम इसमें दूध ऐड करेंगे। और याद रखिए दूध जो है वो ना ठंडा होना चाहिए ना गर्म, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर का होना चाहिए। तो हम नॉर्मल रूम टेम्परेचर का जो दूध है वो थोड़ा थोड़ा कर कर हम इसमें ऐड करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। याद रखिए जब तक बैटर इस तरह का हमारा ना बन जाए तब तक आपको थोड़ा थोड़ा कर कर उसमें दूध ऐड करके उसे पतला बनाना है। अब मैं इसमें जो है वो Black Raisins जिसे कहते हैं काली kismiss, वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप चाहें तो और भी दूसरे dry fruits इसमें डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद आए। आप चाहें तो चेरी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। फिर अब हम जो हैं वो हमारे cake मोल्ड को ग्रीस कर लेते हैं ताकि cake उसमें चिपक ना जाए। तो यहाँ पर मैंने बटर से इसे ग्रीस कर लिया है। फिर हम इसमें थोड़ा सा जो मैदे का जो डस्ट है वो हम इसमें स्प्रिंकल करेंगे।
और Maida डस्ट अच्छे से स्प्रिंकल करने के बाद फिर हम इसमें लगाएंगे हमारा बटर पेपर। बटर पेपर लगाना ज़रूरी होता है, नहीं तो हमारा जो ये बैटर है वो मोल्ड में चिपक जाएगा। तो बटर पेपर लगाने के बाद अब ये जो बैटर है इसको हम इस मोल्ड में शिफ्ट कर लेते हैं। बैटर को मोल्ड में शिफ्ट करने के बाद इसको हमें ऐसे एक दो बार अच्छे से टैप कर लेना है ताकि इसमें एयर बबल ना रहे। फिर हम एक कढ़ाई में पानी गर्म करने रखेंगे और उसमें हम एक स्टैंड रख देंगे। पानी हमें प्री हीट करना है। देखिए यहाँ पे हमारा वाटर जो है वो अच्छे से बॉईल हो गया है, प्री हीट हो गया है। तो अब जो हमारा मोल्ड है वो हम इसमें रख देंगे। तो यहाँ पे हमने मोल्ड इसमें रख दिया है और इसको अब हम कवर कर देते हैं लिड से। हमें इसे पाँच मिनट तेज़ आंच पर पकने देना है और उसके बाद हम इसे 20 से 25 मिनट तक इसे हम धीमी आंच पर पकाएंगे। तो देखा आपने कितना आसानी से जो है वो banana cake हम घर में ही बना सकते हैं और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है। आप बच्चों को ज़रूर इसे बना के खिलाइए। और अगर आप इसमें शुगर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसमें जो है गुड़ या फिर आप खजूर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ ज़रूर से subscribe करिए और इस वीडियो को ज़रूर से लाइक करिए और share करिए। तो यहाँ पे हमारा cake बिल्कुल रेडी है। ये बनने के बाद बिल्कुल ऐसा लगता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करिए। तो अगली बार मैं फिर हाज़िर होती हूँ कुछ नया लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।